Hey guys, welcome back to my channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। सो गाइस, मैं आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और पिक अ कार्ड रीडिंग लेकर, और ये रीडिंग है कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनकी Current Feelings आपको लेकर क्या है। ओके, सो यहाँ पर हमेशा की तरह मैंने तीन कार्ड्स रखे हुए हैं। Card number 1 family, card number 2 infinite abundance and card number 3 flowers. Okay, तो जो भी कार्ड आपको सबसे ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो वही आपने सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद हम आपकी रीडिंग शुरू करेंगे। और गाइस, ये जनरल रीडिंग है तो जरूरी नहीं है कि सभी के साथ में रेजोनेट करे। जिनके साथ में करती है उनको देख लेना है और जिनके साथ में नहीं करती है वो अगली बार फिर देख लेना, कोई वीडियो या फिर दूसरा चैनल आप लोग देख लो। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं। All the best. Hey guys, तो जिन्होंने ये वाला कार्ड चूज किया है फैमिली यानी कि पाइल नंबर 1 के लिए, तो देख लेते हैं आपके जो पार्टनर हैं जिनके भी बारे में आप सोच रहे हो उनकी Current Feelings आपको लेकर क्या है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। मैं ये कार्ड यहाँ पर रख देती हूँ, इसे तो खैर आपको दिखेगा नहीं, मैं यूं ही लगा देती हूँ यहाँ पर। चलिए कार्ड्स मैं करती हूँ आपके सामने ही शफल। ओके गाइस, देखते हैं पहले इनको और फिर बाद में और कार्ड्स की जरूरत होगी तो निकालेंगे। 10 of cups, wow, <laughs> bottom of the deck 10 of cups आ गया है, तो अब तो कोई टेंशन लेने की बात ही नहीं है, ये कार्ड्स जैसे भी आए। चलिए देखते हैं। पहला कार्ड है यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड्स, यहाँ पर है एट ऑफ सोर्ड्स, ओके, यहाँ पर है the star और यहाँ पर है टेम्परेंस। ऑल राइट, ठीक है, मैं एनर्जी ओरेकल कार्ड्स भी देखूंगी, उसके बाद फिर मैं आपको अच्छे से बताऊंगी कि क्या चल रहा है भाई। हालांकि मुझे समझ तो आ गया है, लेकिन फिर भी मैं एनर्जी ओरेकल कार्ड्स आपके लिए निकालूंगी। Journey, okay, the world. हाँ, देखिए दोनों कार्ड्स। <laughs> चलिए, तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि आखिर इनके लाइफ में क्या चल रहा है और ये आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या है इनकी Current Feelings. उससे पहले मैं करूंगी थोड़ा कैमरा ठीक, I think blur हो रहा है यहाँ पर। ओके गाइस, तो I think अब दिख रहे होंगे आपको ठीक से कार्ड्स। अब मैं बता देती हूँ कि आपके पार्टनर की Current Feelings क्या हैं। पहले मैं थोड़ा सा आपके बारे में ही बताऊंगी ताकि आपको समझ आए कि ये रीडिंग आपके लिए है या फिर नहीं है। ओके, सो यहाँ पर जो मैं कार्ड्स देख पा रही हूँ उससे मुझे ये लग रहा है कि अभी तो आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है। ऑलराइट, सेपरेशन में हैं आप लोग। अगर आप लोगों की बातचीत हो रही है, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, तो फिर ये पाइल उनके लिए नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैं अच्छे से देख पा रही हूँ कि बातचीत नहीं हो रही है। और बातचीत ना होने का रीजन है इस पर्सन का, यानी कि आपके पार्टनर का, जो भी हो, मेल एंड फीमेल, वो आप जैसे भी आपसे रेजोनेट करे आप वैसे ले लेना। जो भी आपका पार्टनर है उसने आपको कमिटमेंट नहीं दिया, प्रॉब्लम यहीं से शुरू हुई। या तो कमिटमेंट नहीं दिया है, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप लोग पहले साथ साथ रहते थे, लिव इन में भी रहते थे और सब कुछ नॉर्मल था, आप दोनों एक दूसरे को हस्बैंड वाइफ की तरह ही ट्रीट कर रहे थे। लेकिन जब आपने कहा कि शादी कर ली जाए और सभी के सामने ये रिश्ता लाया जाए, तो उसी वक्त प्रॉब्लम्स वहीं से शुरू हो गई। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हो ना हो फैमिली प्रॉब्लम्स तो हैं, या फिर तो इस आपके जो पार्टनर हैं उनके फैमिली मेंबर्स इतने ज्यादा डोमिनेटिंग हैं कि उनको फेस नहीं कर पाते, उनके सामने बोल नहीं पाते, या फिर हो सकता है कि इनको सोसाइटी का बहुत डर हो, इनकी फैमिली को सोसाइटी का बहुत डर हो, इनको भी हो, मतलब इनकी फैमिली को तो है ही है, इनको भी ये है कि कहीं मेरा नाम ना खराब हो जाए, क्योंकि हो सकता है कास्ट वगैरह का इश्यू हो। ठीक है, जो भी मुझे यहाँ पर मैसेजेस मिल रहे हैं मैं आपको देती जा रही हूँ, जो आपसे रेजोनेट करे आप वही ले लेना। तो हो सकता है यहाँ पर कास्ट को लेकर प्रॉब्लम हो, ऐसा भी हो सकता है कि स्टेटस को लेकर प्रॉब्लम हो, जो कि मुझे ज्यादा दिखाई दे रहा है कि हो सकता है ये किसी ऐसी पोजीशन पर हो जिसकी वजह से इनको लग रहा हो कि आपसे शादी करना, मतलब इनके फैमिली मेंबर्स को लग रहा हो कि आपके घर से रिश्ता जोड़ना शायद उनके लिए ठीक नहीं है। ठीक है, तो ऐसी कुछ इश्यूज हैं। फैमिली ही मुझे सबसे ज्यादा दिख रहा है कि फैमिली की वजह से ही जो भी इश्यूज आए हैं आप लोगों के बीच में आए हैं। वैसे तो सब कुछ ठीक था।
अब हाल फिलहाल क्या है, इनकी Current Feelings को लेकर हम बात कर रहे हैं। ये तो मैंने थोड़ा बहुत बताया ताकि आपको समझ आ सके ये पाइल आपकी है भी या नहीं है। तो हाल फिलहाल में अगर देखें तो आपके पार्टनर की Current Feelings कुछ ऐसी हैं कि वो चाहते हैं वापस से आपसे बात करना, आपको मैसेज करना, क्योंकि आपको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं। उन्हें कैसे भी करके, अब मैं तो यही कहूंगी कि आपकी दुआएं हैं, क्योंकि यहाँ पर स्टार का कार्ड आया है तो सीधी सी बात है, आप लोग या तो बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो या फिर बहुत ही ज्यादा पूजा पाठ कर रहे हो, दुआएं मांग रहे हो, जिसकी वजह से इनको अब ये ऐसे फील होने लगा है कि ये आपके बगैर नहीं रह सकते, इनको आपके साथ ही रहना है। जो खुशी इन्हें आपके साथ मिलती है वो किसी के साथ इनको नहीं मिलती। ये इनके साथ प्रॉब्लम हो रही है। अब यहाँ पर इनको ये लग रहा है कि कैसे भी करके ये आपको लेकर कहीं चले जाएं, किसी को ना इन्हें जवाब देना है ना किसी से कोई बात करनी है। इनको लगता है ये बस आपको लें और कहीं चले जाएं। अभी इनके साथ ये है कि आप दोनों के कनेक्शन को ये अलग तरीके से, थोड़ा अलग तरीके से देखना चाहते हैं। अभी तक इनको ये लग रहा था कि आप दोनों का कनेक्शन जो है वो होना नहीं चाहिए था, उसके होने की वजह से इनको स्ट्रेस हुआ, आपको भी तकलीफ हुई, इनको भी तकलीफ हुई, इनके फैमिली मेंबर्स की तरफ से भी इनको काफी कुछ सुनना पड़ा, इन्हें काफी सारे जवाब देने पड़े। लेकिन अब ये चाहते हैं कि इस कनेक्शन को एक अलग नजरिए से देखा जाए। ओके, इनका मन करता है कि इस कनेक्शन में वापस से आया जाए और अब जो भी डिफिकल्टीज आती हैं उनको फेस किया जाए। इनको लगता है कि जो इक्वल गिव एंड टेक आप दोनों के बीच में नहीं हुआ वो अब होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेंस का कार्ड है। और ये सब कुछ यूं ही नहीं हुआ, ये सब कुछ हुआ है आपके पॉजिटिव रहने की वजह से, आपके manifestation की वजह से। ये चाहते हैं कि जितना आपने मेहनत करी है इस कनेक्शन पर, अब ये भी करें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इनको समझ में ये नहीं आ रहा कि किस तरीके से शुरुआत करी जाए, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि इन्होंने खुद आपसे इस तरीके से बात करी होगी कि चले जाओ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता और तुम जियो या नहीं जियो, इस तरीके की कड़वी बातें जो कि बहुत ही हर्ट कर जाती हैं हमें, उस तरीके की बातें इन्होंने करी होंगी। अब इनको ये लग रहा है कि अब अगर ये वापस आते हैं तो ये क्या कहें, ठीक है ना। तो ये दुविधा में है, थोड़ी सी दुविधा है इनको कि क्या किया जाए क्या नहीं। मैं कुछ और कार्ड्स निकालूंगी।
ओके, तो अभी तो देखिए काफी सोचते हैं आपके बारे में, हर वक्त ही सोचते रहते हैं एक्चुअली। <laughs> मिस करते हैं आपको बहुत। तो देखते हैं यहाँ पर कार्ड्स क्या हैं। यहाँ पर है the moon, यहाँ पर है पेज ऑफ पेनिकल्स और यहाँ पर है the hangman. Okay, तो गाइस यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो रही, बहुत ज्यादा इमोशनल हो रहे हैं और बहुत ज्यादा आपको मिस कर रहे हैं गाइस। ये यहाँ देखिए मून का कार्ड आया है और यहाँ पर भी फोर ऑफ सोर्ड्स है, तो बहुत ज्यादा सोच रहे हैं ये आपको, लेकिन साथ ही साथ बहुत ज्यादा डरे हुए भी हैं। इनको ये भी डर लग रहा है कि कहीं आप इनको रिजेक्ट ना कर दें आप। ओके, एंड एक चीज जो मुझे और दिख रही है वो ये कि इनकी फैमिली में हो सकता है इनकी मॉम की तरफ से प्रॉब्लम हो, ठीक है, मॉम हो सकती हैं या फिर इनकी सिस्टर हो सकती हैं जिनकी तरफ से प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। चाहते तो हैं अब ये एक नई शुरुआत करना, ये चाहते हैं कि वापस से सब कुछ वैसा ही हो जाए जैसे हुआ करता था, ठीक है, जैसे पहले कभी हुआ करता था, जब आप लोग मिले होंगे, जब शुरुआत में बात हुई होगी, उस वक्त जैसा था बिल्कुल वैसा ही ये करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर हैंगमैन की एनर्जी है जो कि बताता है कि ये अटके हुए हैं। ये एक्चुअली अटके हुए नहीं है, ये कर रहे हैं प्लानिंग कि किस तरीके से शुरुआत करी जाए कि इनका सिर भी ना झुके और ये आपसे बात भी करने लग जाए, ठीक है ना। क्योंकि मुझे ऐसे लगता है काफी इगोइस्टिक है, इनके लिए बहुत मुश्किल है वापस आकर सॉरी बोलना और ये कहना कि ये आपके बिना नहीं रह सकते। <laughs> ठीक है ना, लेकिन चाहते ये वही है। सो अभी तो मैं ऐसा कुछ देख नहीं पा रही कि कोई एक्शन लेने का ये प्लानिंग कर रहे हैं। हाँ, सोच रहे हैं, लेकिन अभी इस मंथ में आकर आपसे बात करें या फिर आकर आपसे मिलें ऐसा मुझे नहीं दिख रहा, लेकिन हाँ प्लानिंग तो जरूर कर रहे हैं। और अगर ये प्लान कर लेते हैं तो बेशक ये नेक्स्ट मंथ में आकर आपसे बात करेंगे। हाँ, कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि हो सकता है ये आपको मैसेज करें, बहुत ही कम लोगों के लिए, ठीक है, कि ये आपको मैसेज करें या फिर अपने किसी फ्रेंड के थ्रू आपसे बात करने की कोशिश करें। 10% लोगों के लिए, 10 to 20 कि ये कर सकते हैं बात। वैसे ज्यादातर लोगों के लिए मुझे ये नहीं लग रहा है कि मैसेज करेंगे, लेकिन हाँ नेक्स्ट मंथ के लिए मुझे लग रहा है कि आपसे बात करने की पूरी कोशिश करेंगे। अभी बस प्लान कर रहे हैं कि कैसे क्या किया जाए। <laughs> ओके, सो काफी सोच तो बहुत, मतलब सोच तो बहुत ज्यादा रहे हैं, सोच तो ये रहे हैं कि आपसे शादी करें, आपको कहीं लेकर चले जाएं, इन सभी लोगों से दूर जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, जिनकी वजह से ये सारा कुछ आप दोनों के बीच में सेपरेशन हुआ, लड़ाइयां हुई। ये चाहते नहीं है, ये उनसे भी नहीं लड़ना चाहते। एक्चुअली इनका सोचना ये है कि उनसे भी नहीं लड़ना है और किसी से नहीं लड़ना है, आपको लेकर चले जाएं कहीं दूर, ये सोच रहे हैं ये। लेकिन एक्शन ये नेक्स्ट मंथ ही लेंगे, ठीक है। सो मैसेज ही करेंगे आपसे, आपको मैसेज करेंगे, बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन मैसेज भी ऐसा नहीं होगा कि आप एक्सपेक्ट करो कि बहुत कुछ लंबे लंबे मैसेजेस करेंगे, नहीं, हाय हेलो ही करेंगे और फिर बात शुरू होगी। ओके, तो ये थी रीडिंग उन लोगों के लिए जिन्होंने पाइल 1 चूज किया था। अगर आपको पसंद आई है ये रीडिंग तो प्लीज लाइक करें, रेजोनेट करी है तो मुझे जरूर बताइएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरा channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो जिन्होंने ये वाला कार्ड चूज किया है Infinite Abundance, देख लेते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो वो क्या सोच रहे हैं आपको लेकर, क्या है उनकी Current Feelings. ओके, तो चलिए देखते हैं। किसी का तो नेम ए से शुरू होता है यहाँ पर <laughs> या तो आपका या आपके पार्टनर का, पता नहीं, या फिर वो जगह हो सकती है जहां पर आप लोग मिले, don't know. यहाँ पर है 7 ऑफ सोर्ड्स, ब्लॉक है कोई तो, या तो आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक किया है या आपने आपके पार्टनर को ब्लॉक किया है। ब्लॉक तो है यहाँ पर। The world, the tower, major arcana, eight of cups and page of swords. Okay, block भी है, बात भी नहीं हो रही है, ऐसे दिखा भी रहे हैं कि हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन गाइस ये आपको देख रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं। <laughs> ये दिखावा है यहाँ पर, दिखावा ये है कि हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पड़ तो रहा है। ओके गाइस, मुझे ऐसे लग रहा है कि जिन्होंने भी ये पाइल चूज किया है, पाइल 2, या तो आप लोग सोलमेट कनेक्शन में हो या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन में, क्योंकि यहाँ पर ये जो कार्ड्स आए हैं वो मुझे बता रहे हैं कि the world फिर से आ गया, यहाँ पर भी the world है, यहाँ पर भी the world है। ओके, एक और कार्ड चाहिए मुझे ताकि मैं अच्छे से बता सकूं कि क्या चल रहा है। आप जिनके बारे में जानना चाहते हैं वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। कम्युनिटी, थर्ड पार्टी की वजह से इश्यूज आ रहे हैं यहाँ पर। ओके, ओके गाइस, तो सबसे पहली बात तो ये कि कोई ना कोई ब्लॉक जरूर है, तो अगर आप ब्लॉक नहीं हो तो आप ना देखें ये वाला पाइल, ओके, क्योंकि ये उन्हीं लोगों के लिए है जो ब्लॉक हैं, जिनको ब्लॉक किया गया है या आपने उनको ब्लॉक किया है, कुछ तो है यहाँ पर। ओके <clears throat> okay guys, अगर आपके पार्टनर के Current Feelings की हम बात करें तो पहले मैं थोड़ा सा बता देती हूँ कि सिर्फ ब्लॉक बताया मैंने और कुछ नहीं बताया, मैं अच्छे से बताना चाहूंगी। पहली बात तो ये हो सकता है आप लोग सेम सन साइन के हों, ठीक है, वाटर साइन हो सकते हैं या फिर एयर साइन, अर्थ साइन भी हो सकते हैं, ठीक है, टॉरस या फिर कैप्रिकॉर्न, लिब्रा हो सकते हैं। गाइज मैं जब राशियां बताती हूँ तो जरूरी नहीं है कि वो कार्ड्स मेरे सामने हों, ठीक है, जो मुझे एनर्जी आती है मैं वो बताती हूँ आपको, इसलिए कार्ड्स देखकर मत सोचना कि अरे कार्ड तो यहाँ पर नहीं है फिर कैसे बता रही हैं ये। मैं अपने जो मुझे समझ आता है मैं वो बताती हूँ, जो एनर्जी मुझे मिलती है। ओके ओके गाइज, एक बात तो यहाँ पर है ही कि आप दोनों बहुत ही ज्यादा जिद्दी हो, आप, आपका पार्टनर, दोनों ही कम नहीं है एक दूसरे से, बहुत ज्यादा जिद्दी हैं आप दोनों। <laughs> अगर वो कहते हैं कि वो बात नहीं करेंगे तो आप कहते हो कि मैं भी बात नहीं करने वाली। ओके, प्रॉब्लम बेशक आपके पार्टनर की तरफ से ही शुरू हुई है, जो कि मैं देख पा रही हूँ। उन्होंने पहले आपको आपसे मूव ऑन हुए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि आपको रीजन भी ना बताया हो, अचानक से आपकी लाइफ से बाहर हो गए, आपको काफी पेन हुआ, आपने ट्राई भी किया बात करने का, लेकिन हाँ गलतियां उनकी तरफ से ही हुई हैं, ये तो मैं देख रही हूँ, उन्हीं की तरफ से गलतियां हुई हैं। और ये जो गलतियां हुई हैं ये किसी थर्ड पार्टी की वजह से हुई है, लेकिन थर्ड पार्टी यहाँ पर मुझे ऐसा नहीं दिख रहा कि उनका कोई अफेयर किसी से चल रहा है, ऐसा नहीं, मुझे लगता है फ्रेंड्स आए हैं बीच में, इनकी तरफ से आ सकते हैं या फिर आपकी तरफ से भी आ सकते हैं, मुझे आपकी तरफ से भी लग रहा है। हो सकता है इनका कोई बेस्ट फ्रेंड हो या आपका कोई बेस्ट फ्रेंड हो जिस पर आपने बहुत ज्यादा भरोसा किया लेकिन फिर भरोसा तोड़ा गया, ठीक है, ऐसा हो सकता है यहाँ पर। और ये एक साइकिल चला है यहाँ पर फॉर श्योर, क्योंकि यहाँ पर भी the world है, यहाँ पर भी the world है, तो ये तो चल रहा है, मुझे लगता है कम से कम एक साल हो गया होगा जबकि आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है, या इन्होंने आपको ब्लॉक करके रखा है या आपने इनको ब्लॉक करके रखा है, ठीक है।
ये पर्सन हमेशा ही, अभी करेंटली तो मैं बता ही रही हूं कि बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है, बहुत ज्यादा तकलीफ में है, परेशानी में है। जिन लोगों की इन्होंने बात सुनी है ना, उन्हीं की तरफ से इनको धोखे मिले हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा तकलीफ में आपको मिस कर रहे हैं। अभी तक इनको ये लग रहा था गाइस कि इनकी लाइफ में तो किसी चीज की कमी है ही नहीं, इनके पास तो सब कुछ है। लेकिन आपसे अलग होने के बाद में इनको रियलाइज हुआ कि इनके पास तो कुछ भी नहीं है, ये सब दिखावा था। जो लोग अभी तक इनके साथ खड़े हुए थे ना, अब वो सभी लोग इनकी लाइफ से एक एक कर कर जा रहे हैं, या फिर कह लो कि इनका साथ छोड़ रहे हैं, इनको चीट कर रहे हैं। ओके, अभी तक जिन लोगों के साथ में इन्हें खुशियां मिलती थी, अब इनको समझ आ रहा है कि वो कुछ नहीं, फेक था। क्योंकि जब तक इनकी लाइफ में सब कुछ अच्छा चल रहा था तब तक वो इनके साथ थे। अब जब ये प्रॉब्लम में आए हैं तो उन सभी ने धीरे धीरे करके इनका साथ छोड़ दिया है, ठीक है। तो अब ये बिल्कुल परेशान हो गए हैं, बहुत ज्यादा उदास है, इनको समझ में नहीं आता ये क्या करें क्या नहीं। इनकी फैमिली में भी प्रॉब्लम्स हैं और हो सकता है इनकी फैमिली में कोई बीमार भी हो, ठीक है। पूरी तरीके से परेशानियों में ये घिरे हुए हैं, बहुत मिस कर रहे हैं, लेकिन ये बात अभी भी आपसे नहीं करना चाहते क्योंकि इनको ये लगता है कि ये पूरी तरीके से तैयार नहीं है। इनको कमिटमेंट इश्यूज भी हैं, कमिटमेंट फोबिया हो सकता है इनको, जिसकी वजह से आप आपसे बात नहीं करते। ये आपसे मूव ऑन कब हुए हैं वो भी मैं बताती हूँ। आपकी इनसे बहुत अच्छे से बातचीत होती होगी शुरू में, ठीक है। जब इनको ये लगा कि आप सीरियस हो रहे हो या आप दोनों का कनेक्शन जो है वो बहुत ही स्ट्रांग होता चला जा रहा है, आप दोनों क्लोज होते चले जा रहे हो, तभी ये मूव ऑन हुए होंगे उसी वक्त। और आपको ये लगा होगा कि क्या हो गया, सब कुछ तो अच्छा चल रहा था, बल्कि और ज्यादा अच्छा होता जा रहा था, उस वक्त ये कैसे मुंह मोड़कर चले गए। इसी वजह से ये मुंह मोड़कर चले गए क्योंकि ये डर गए। हो सकता है इनके पास्ट में कुछ ऐसा हुआ हो, ठीक है, इनका सेपरेशन हुआ हो किसी के साथ में, तो वही सारी चीजें इनको याद आई और वही इन्होंने सोचा कि फिर से मेरे साथ वही सारी चीजें ना हो। तो इन्होंने अपने दिल और दिमाग की ना सुनकर जो थर्ड पार्टी थी उनकी सुनी और उनकी सुनने के बाद में ये आपसे मूव ऑन हो गए, ठीक है। लेकिन अब इनको रियलाइज हो रहा है कि इन्होंने गलती कर दी, क्योंकि जिन लोगों से इन्होंने सलाह ली इनको समझ आया कि वो सिर्फ ये चाहते थे कि इनके साथ गलत हो, इनसे जलते थे। अब इनको समझ आ रहा है कि वो नहीं चाहते थे कि ये खुश रहें, ठीक है, ये रीजन रहा था। अभी इनकी कंडीशन कैसी हो गई है कि ये बीच में अटक गए हैं। <laughs> <laughs> ये आपको बहुत ज्यादा स्टॉक करते हैं, ये तो मैं क्लियर कर दूं, क्योंकि हो सकता है आपके दिमाग में ये बातें चलती हो कि इन्होंने ब्लॉक किया है तो क्या किसी दूसरी आईडी से आपको देखते हैं, देखते भी हैं या नहीं देखते हैं। हाँ जी, ये देखते हैं, कंफर्म कर रही हूं मैं। ऐसा भी हो सकता है कि दूसरी आईडी से देखते हो या फिर कोई ऐसा जान पहचान वाला हो जिससे इनडायरेक्टली आपके बारे में पूछते हो। म्यूचुअल फ्रेंड्स हो सकते हैं, तो उसको भी नहीं पता है, उस फ्रेंड को भी पता नहीं होगा कि ये क्यों पूछ रहे हैं आपके बारे में, लेकिन ये पूछते हैं इनडायरेक्टली। अभी अगर मैं देखूं इनकी Current Feelings क्या है, तो करंटली तो इनको सुकून चाहिए गाइस। ये बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं और इनको ये लग रहा है कि हर्मिट मोड में एक्चुअली ये जा रहे हैं, इनको किसी से भी बात नहीं करनी है। आपको मिस करते हैं लेकिन आपसे भी अभी बात इनको नहीं करनी है। इनको ये लगता है कोई शांति सी जगह मिल जाए, वहां पर मैं बैठ जाऊं। और कभी कभी इनके मन में ये भी ख्याल आता है कि मुझे कभी ये सोचते हैं कि मुझे कमिटमेंट चाहिए, फिर कभी सोचते हैं कि नहीं चाहिए। कभी लगता है कि शादी होनी चाहिए, फिर सोचते हैं कि नहीं शादी नहीं होनी चाहिए, हम ऐसे ही रहेंगे, ठीक है ना। तो इनके विचार भी बदलते रहते हैं परिस्थितियों के अनुसार, जैसी परिस्थितियां होती हैं वैसे इनका मन बदलता है। लेकिन इनके मन में जो भी चल रहा है ये आपको शो नहीं करेंगे। <laughs> और देखते हैं कार्ड्स। तो गाइज मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि करंटली अगर मैं देखूं आपके लिए क्या सोच रहे हैं, तो आपके लिए सोच रहे हैं, लेकिन इतना ज्यादा नहीं, क्योंकि इनकी लाइफ में जो परेशानियां इनके जीवन में चल रही है ना, वो इन पर ज्यादा भारी पड़ रही हैं। तो अभी इनको बस शांति चाहिए। तो जब ये आपके बारे में सोचते हैं ना तो इनको अच्छा लगता है, तो उसी तरीके से सोचते हैं कि हाँ सोचने मतलब आपके बारे में सोचा तो थोड़ा सुकून सा मिला, तो बस उतना ही सोचते हैं। बहुत ज्यादा ऐसा नहीं कि जाकर बात करनी है, कमिटमेंट देना है, शादी करनी है, वो सब नहीं, लेकिन हाँ उस तरह से सोचते हैं कि मुझे अच्छा लग रहा है, that's it, ठीक है। कुछ भी हो, इनको हील होने की जरूरत है। जो भी हुआ हो सकता है इनकी फैमिली में किसी की डेथ हुई हो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना। तो अभी तो इनकी कंडीशन ये है कि किसी से भी कुछ कहना सुनना नहीं चाहते। हो सकता है आपने अगर इनसे बात भी करी हो तो आपसे इन्होंने कह दिया हो कि मुझे बात ही नहीं करनी, आप मुझसे बात मत करो, मुझसे दूर चले जाओ, ठीक है। अगर बात हुई है, वैसे तो ये उन्हीं लोगों की पाइल है जो ब्लॉक हो रखे हैं, लेकिन जनरल रीडिंग है तो हो सकता है कि किसी के लिए ऐसा हो कि अभी बात हुई हो, तो I am sure इन्होंने कह दिया होगा कि मुझे कोई बात नहीं करनी, आप चले जाओ, और उसके बाद आपको ब्लॉक कर दिया हो, ठीक है ना। ऐसा हो सकता है क्योंकि इनकी कंडीशन ही मैं देख रही हूँ कैसी है। देखिए यहाँ पर the moon का कार्ड फिर से आ गया, फोर ऑफ सोर्ड्स आ गया, ये देखिए नाइन ऑफ पेनिकल्स। ओके, तो गाइज इनको अभी थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, इनको हील होने की जरूरत है। और मून की एनर्जी आप वैसे भी जानते हैं, ठीक है, अगर मैं नहीं भी बताऊं तब भी आपको पता है मून की एनर्जी, यानी कि आपको तो पता रहता है ना, आपको तो मैं बताती रहती हूँ ना कि जब कार्ड ऐसा आए, मून का कार्ड आए, मून की एनर्जी है, तो आपकी एनर्जी जो है लो एंड हाई होती रहती है, राइट। सो वैसा ही है। अभी ये उस मूड में नहीं है कि प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करें और <laughs> अनब्लॉक करें और आपको I love you बोलें, वो सब के मूड में नहीं है, बहुत ज्यादा परेशान ही है। नाइन ऑफ पेनिकल्स क्यों है यहाँ पर, मैं एक बार क्लैरिफाई करूंगी। ओके, नाइट ऑफ कप्स, तो I think इनके बिजनेस में भी कोई ना कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं, अबंडेंस भी चाहिए इनको, और उसके बाद ये सोचते हैं कि इनको शादी के बारे में या कमिटमेंट के बारे में सोचना है, उससे पहले नहीं सोचना है, ठीक है। तो ऐसा भी हो सकता है कि इनके कैरियर में ही कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हो, इन्होंने किसी के साथ में बिजनेस किया या जॉब किया तो वहां से इनको धोखा मिला हो, क्योंकि टॉवर का कार्ड है ही यहाँ पर, उस वजह से भी डिसअपॉइंट हुए हों। ओवरऑल मैं ये कहूंगी कि इनको चीट तो किया गया है, ठीक है। इनके पहले भी अगर इनके किसी के साथ अफेयर रहा है या इनकी फ्रेंडशिप रही है तो पहले भी इनके साथ ये हुआ है और वापस से फिर से हो गया, ठीक है। तो वही मैंने कहा कि काफी सारी परेशानियां चल रही हैं इनकी लाइफ में, तो मिस तो आपको करते हैं और आपके बारे में सोचते भी हैं, लेकिन इतना ज्यादा नहीं कि पागलों के जैसे। अभी क्योंकि इतनी ज्यादा तकलीफें हैं, परेशानियां हैं, तो उनको कैसे अपनी लाइफ से हटाना है उसके बारे में सोचेंगे, है ना। और अभी तो ये भी नहीं सोच रहे क्योंकि अभी ये इतने परेशान ही हैं, ये उदास से चुपचाप से बैठे हैं, इनको ये लगता है कि कोई इनको डिस्टर्ब ना करे, कोई इनसे बात ना करे, और बस ये खुद को थोड़ा टाइम देना चाहते हैं। So yeah that's it. So ये थी रीडिंग उन लोगों की जिन्होंने पाइल नंबर 2 चूज किया था। I hope आपको पसंद आई हो। अगर आई हो तो प्लीज लाइक करना, रेजोनेट करी हो अगर तो मुझे जरूर बताना, मैं जानना चाहूंगी, और सब्सक्राइब करना मेरा channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो जिन्होंने ये वाला पाइल चूज किया है, pile number 3, card number 3 flowers, तो देख लेते हैं आप जिनके बारे में सोच रहे हो उनकी Current Feelings आपको लेकर क्या है। Okay, let's see.
Okay, bottom of the deck देख लेते हैं। Wheel of Fortune, reconciliation, मिलने वाले हैं आपके पार्टनर आपको। <laughs> यहाँ पर है एट ऑफ वॉन्ड्स, सी <laughs> मैंने कहा था ना, the sun, wow. <laughs> यहाँ पर है फोर ऑफ कप्स और यहाँ पर है नाइन ऑफ कप्स। ओके, तो जिद्दी हैं भाई। <laughs> बहुत ही सुंदर कार्ड्स हैं। एनर्जी ऑरेकल से भी देखूंगी और फिर आपको बताऊंगी। पाइल नंबर 3, लॉटरी लग गई आपकी तो भाई। <laughs> दुआएं काम कर गई आप लोगों की, बहुत लकी हैं आप लोग। Victory, <laughs> wow. <laughs> Okay, sixth chakra. Okay guys, very nice, very nice. Okay, तो भाई आपकी तो होने वाली है बातचीत। यहाँ पर भी आज जितने भी पाइल्स आए हैं सभी में नो कांटेक्ट ही है। <laughs> I don't know why ऐसी एनर्जी आ रही है। यहाँ पर भी मैं देख पा रही हूँ बातचीत तो नहीं हो रही, ब्लॉक तो नहीं है मुझे नहीं लग रहा, लेकिन हाँ बात नहीं हो रही है। झगड़ा भी नहीं हुआ, ऐसा भी नहीं है कि झगड़ा हुआ है, लेकिन हाँ बात नहीं हो रही है। मुझे ऐसे लग रहा है कि आपके पर्सन ही बात नहीं कर रहे, ऐसा भी नहीं है कि I mean ये काफी आपको अटकाकर इन्होंने रखा है। ये ना तो आपको हाँ बोल रहे हैं ना ना बोल रहे हैं। आप मैसेज करते हो तो ये रिप्लाई ही नहीं करते, या फिर ऐसा हो सकता है कि ढेर सारे आप मैसेज करते हो तब जाकर ये एक रिप्लाई कर देते हैं आपको, ऐसे करते हो या आपके साथ, ठीक है ना। ये मुझे दिख रहा है यहाँ पर। हालांकि यहाँ पर कार्ड ऐसा नहीं है जिससे मैं ये कहूँ कि आपके पार्टनर एयर साइन हो सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है यहाँ पर वाटर है, ठीक है, फायर है, लेकिन एयर नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है गाइस, तो मैं भी हूँ, ठीक है। I think आप लोगों ने कन्फेस भी नहीं किया है <laughs> एक दूसरे को, लेकिन जानते आप दोनों ही हैं कि आप एक दूसरे को काफी प्यार करते हैं, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, फीलिंग्स हैं, लव है, सब कुछ म्यूचुअल ही है, लेकिन शायद बताया नहीं है।
I think आप वेट कर रहे हैं, आप ही वेट कर रहे हैं कि इनकी तरफ से मैसेज आए। कोशिशें आपने बहुत करी हैं, बहुत दुआएं मांगी हैं, जो आपसे बन पड़ा है आपने किया है। और आपको ये भी लगता होगा कि इतना सब कुछ करने के बाद भी इनकी तरफ से मैसेज ही नहीं आ रहा, कुछ नहीं हो रहा। लेकिन गाइज आपकी जो दुआएं हैं वो काम कर रही हैं, आपका manifestation काम कर रहा है। मैं ये बता दूं आपको, <laughs> उदास ना हो आप लोग, इनसे बात होगी। अक्टूबर मुझे लग रहा है अक्टूबर में हो सकती है, इसी मंथ में हो सकती है, ठीक है, मंथ एंड में हो सकती है, उससे पहले भी हो सकती है, लेकिन दिसंबर का भी मुझे बहुत ज्यादा लग रहा है, अक्टूबर, दिसंबर एंड मार्च, ठीक है। ओके, Current Feelings की बात कर ले तो गाइज ये आपसे बात करना चाहते हैं, बेशक आपको मैसेज करना चाहते हैं, कुछ चीजें हैं जो क्लियर करना चाहते हैं, ठीक है। इन्होंने शायद आपको खुलकर बातें नहीं बताई हैं, हो सकता है ये आपसे बिन कहे ही आपसे दूर चले गए हों या फिर बात करना बंद कर दिया हो, जैसे कि ठीक ठाक से बात कर रहे थे फिर एकदम से आपके मैसेजेस का रिप्लाई देना पहले धीरे धीरे कम किया और फिर बंद कर दिया, तो चीजें क्लियर नहीं है आप दोनों के बीच में। ये करना भी चाहते हैं लेकिन I think इनको मे बी इन्होंने आपको मिलने बुलाया हो, आप ना जा पाए हो, इनको मिलकर बात करने की आदत है। I think ऐसी रीडिंग मैं पहले भी कर चुकी हूँ, Current Feelings की ही मैंने करी थी और ऐसा ही पाइल आया था। I think इनको चीजों को अपने कंट्रोल में रखना अच्छा लगता है, ठीक है। आपके जो पर्सन है ना उनकी बात कर रही हूँ, अपने कंट्रोल में चीजों को रखना, अपने अनुसार ही सब कुछ चलाना, अगर नहीं होता तो इनको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। इनकी विश है आपको पाना, आपके साथ फैमिली बनाना। और गाइज मुझे ये भी लग रहा है कि इनके ना बात करने का रीजन एक ये भी है कि इनको लगता है कि अगर इन्होंने आपसे बात करी और आपसे बात करते रहे तो ये जो कनेक्शन है ना, ये मतलब वो जो स्पार्क होता है ना रिलेशनशिप में, वो चला जाएगा, आप इनको हल्के में ले लोगे, ऐसी भी सोच है इनकी। इनको ये लगता है कि कम से कम बात की जाए, कम से कम रिप्लाई किए जाएं तो एक इंटरेस्ट बना रहता है। <laughs> आप इनके बारे में सोचते रहोगे, वो ये चाहते हैं कि आप इनके बारे में सोचो, उस वजह से भी ये करते हैं ऐसे। ये बात तो आपसे करेंगे गाइस, लेकिन मिलने के बाद ये इनकी स्ट्रेटजी है, बहुत ही होशियार हैं ये। इनको पता है कि इनको कब क्या करना है जिससे कि सिचुएशन इनके नियंत्रण में रहे, ये कंट्रोल में कर सके सब कुछ। विक्ट्री चाहिए इनको इस कनेक्शन में, ये हार नहीं चाहते हैं और उसके लिए ये कुछ भी कर सकते हैं। ये मिस बहुत करते हैं आपको, लेकिन फिर भी अपने आप को कंट्रोल में करके रखते हैं कि बात नहीं करेंगे, हम बात नहीं करेंगे क्योंकि हमें जीतना है, हमें विक्ट्री चाहिए। इसलिए ये चाहते हैं आपके साथ में शादी करना। मैं ये क्लियर कर दूं आपको, अगर डाउट्स हैं तो मैं क्लियर कर रही हूँ, ठीक है। ये शादी करना चाहते हैं आपसे, लेकिन कुछ तो ऑब्स्टिकल्स हैं, हो सकता है फैमिली की तरफ से हो। मुझे यहाँ पर ये लग रहा है कि इनको ये लगता है कि इनको इतना अबंडेंट होना चाहिए कि आपकी सारी विशेष को ये पूरा कर सकें। काफी सारी चीजें ये सोचते हैं। वही मैंने कहा कि एयर साइन इनका हो सकता है, यहाँ पर कार्ड नहीं है लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है बहुत सोचते हैं ये। ये चाहते <clears throat> हैं कि आपके ये किंग बन के रहें। आप इनके सामने कुछ भी कहो ना, आप इनसे कुछ भी मांगो ना, तो ये बिन सोचे समझे आपको दे दें। इतना अबंडेंस होना चाहिए। साथ ही साथ ये चाहते हैं कि जब आप इनकी फैमिली में जाओ तो सभी लोग आपकी रिस्पेक्ट करें। इस वजह से मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि इनकी फैमिली को कोई प्रॉब्लम हो इस कनेक्शन से। ओके, यस, बहुत मिस कर रहे हैं गाइज आपको, लेकिन हाँ अभी इन्होंने कंट्रोल करके रखा है, लेकिन ये बात करेंगे, ये बात बेशक करेंगे। मैसेज आपको कर सकते हैं लेकिन वहां पर खुलकर सारी बात नहीं करेंगे। हाँ मैसेज कर सकते हैं, ये तो है, मैसेज ये करेंगे आपको, और मैंने मंथ्स भी आपको बता दिए कि कब कर सकते हैं, लेकिन सारी बातें वहीं पर कर लें ऐसे मुझे नहीं लग रहा, मिलने के बाद ही करेंगे ये सब कुछ जो भी बातें हैं। मैं कुछ कार्ड्स और देखूंगी। ओके, यहाँ पर है एस ऑफ कप्स, यहाँ पर है नाइट ऑफ कप्स और यहाँ पर है नाइन ऑफ <laughs> पेंटिकल्स। मैं अभी क्या बोलूं, आप लोग सच में बहुत लकी हो जिन्होंने भी पाइल 3 चूज किया है। You guys are so lucky. Okay, तो ये वेट कर रहे हैं सही समय का, जो कि मैंने कहा, ठीक है ना, वेट कर रहे हैं और उस लेवल तक ऑलमोस्ट पहुंच चुके हैं जिस लेवल तक ये पहुंचना चाहते थे, जबकि इनको लगता था कि इस लेवल पर मुझे होना चाहिए, इस पोजीशन पर होना चाहिए, इतनी अबंडेंस होनी चाहिए, तब मैं इसको अपने घर लेकर आ पाऊंगा या मैं इससे शादी कर पाऊंगी, ठीक है। सो वो टाइम आ गया है और मुझे लग रहा है कि मार्च तक आपकी डिवाइन टाइमिंग है, आप लोगों की हो सकता है शादी हो जाए या एंगेजमेंट तो होनी ही होनी है, ठीक है।
सो आने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं, लेकिन इनको थोड़ा सा मतलब इनको लग रहा है कि अभी ये टाइम ठीक नहीं है। मैंने जो कि कहा कि मिलकर ही ये बात करेंगे, और क्योंकि अभी आना जाना तो नहीं हो पा रहा है, आप लोगों को भी पता है, तो बस उसी वक्त का ये इंतजार कर रहे हैं। <laughs> Congratulations guys. So yes, ये रीडिंग थी उन लोगों की जिन्होंने पाइल 3 चूज किया था। I hope आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना, रेजोनेट करी हो तो जरूर बताना, और सब्सक्राइब करिएगा मेरा channel. Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.